उसके बारे में जनरली आपको कोई नहीं बताने वाला, ठीक है। ये है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, बट जनरली यार इसके बारे में लोग डिस्कशन करते नहीं है, ठीक है। मतलब एस्पिरेंट्स भी यार इस चीज़ को बहुत लाइटली ले लेते हैं कि यार इससे क्या ही फ़र्क पड़ता है, बट भाई लिटरली कह रहा हूँ ये आपके 20 से 30 नंबर इफेक्ट कर सकता है फाइनल डी डे पे। So what's up everybody, this is Prayush और आज की वीडियो में लोग बात करने वाले हैं हमें क्या क्या ऐसी चीज़ें करनी चाहिए यार जिससे यार हमारा स्कोर आखिरी में बूस्ट अप हो सके, है ना। मतलब वो हमारा जो डिजायर्ड स्कोर है हम उसे पा सके। मतलब वही यार देखो, बहुतों का यहाँ 99 percentile टारगेट होगा, किसी का 99.5, किसी का 98, 98.5, मतलब जो भी आपका टारगेट है यार आप उसे अचीव कर सको, ठीक है। मैं पर्सनली बता रहा हूँ मेरा 99 का टारगेट था, 99 percentile का टारगेट था और I was able to achieve it, ठीक है। कुछ चीज़ें हैं यार जो मैंने आखिरी के वक्त में की थी जो मेरे लिए बहुत बेनिफिशियल हुई, कुछ मैंने गलतियाँ भी की थी आखिरी के वक्त में, है ना। मतलब आखिरी के 40-50 दिनों की मैं बात कर रहा हूँ, उनमें मैंने कुछ गलतियां भी की थी, बहुत सारी मैंने सही चीज़ें भी की थी जो मुझे आखिरी में जिन्होंने मुझे बहुत बेनिफिट पहुंचाया। तो मैं चाहता हूँ यार मैं वो सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, ठीक है। वीडियो थोड़ी मतलब 7-8 मिनट तक खिंच सकती है, तो प्लीज़ मेक श्योर मैंने टाइम स्टैम्प दे रखे हैं नीचे, वहाँ से आप चीज़ों को स्किप कर सकते हो। So with that being said now let's get started. तो जो सबसे पहला और मोस्ट कॉमन डाउट रहता है एस्पिरेंट्स का कि यार भैया हमारा तो बहुत सारा syllabus रह रहा है या फिर हमारा यार 20-30% syllabus रह रहा है, यार हम क्या करें, कौन सी अप्रोच रखें इस वक्त, ठीक है। और यार पर्सनली मेरा भी पूरा syllabus नहीं हुआ था, ठीक है, मैं भी कुछ चैप्टर्स छोड़ के गया था, पर यार मैंने एक गलती की थी, मैंने चैप्टर्स को पूरा ब्लंटली छोड़ दिया था। वो गलती यार आपको नहीं करनी, ठीक है। कोई भी चैप्टर अगर आप छोड़ भी रहे हो तो ऊपर से एक बार उसे ज़रूर देख लेना, उसके सारे फॉर्मुलाज आपको पता होने चाहिए और उन्हें अप्लाई कैसे करना है इसके एक दो एग्जाम्पल देख लेना, है ना। इससे यार आपको अगर कोई फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है उस चैप्टर से, वो तो आपका एटलीस्ट हो जाएगा। अब ठीक है, बात करते हैं यार भैया इस वक्त हम करें क्या, हमारा तो syllabus रह रहा है अच्छा खासा, ठीक है। ऊपर ऊपर से करने से यार नहीं होते क्वेश्चन जनरली, है ना। वो तो अगर आपका किस्मत हो गया, अच्छी हो गई तो मे भी हो जाए आपसे क्वेश्चन, है ना। बट देखो यार, there is never enough time to do everything, but there is always enough time to do the most important things. अभी भी यार आपके पास 30 40 मतलब 40 दिन के आसपास बचे हुए हैं, ठीक है। तो यार इनमें आप जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं जो आसानी से जिनमें नंबर स्कोर किया जा सकता है, यार इस पर मैंने तीनों ही सब्जेक्ट के लिए अलग अलग वीडियोस बना रखी हैं, Physics की अलग, केमिस्ट्री की अलग, मैथ्स की अलग, ठीक है। उसमें यार मैंने हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता रखे हैं और कौन कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं वो चीज़ें मैंने बता रखी हैं। उन सारी वीडियोस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, मेक श्योर यार उन वीडियोस को ज़रूर देखना, उससे यार आपको ये पता चल जाएगा कि यार कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनको हम टारगेट कर सकते हैं जो आसान है, जिनसे क्वेश्चन फिक्स रहता है, आसान भी और क्वेश्चन भी फिक्स रहता है आने का। तो प्लीज़ मेक श्योर यार ऐसे किसी टॉपिक को छोड़ के नहीं जाना है, ठीक है। और बात रही यार syllabus कंप्लीशन की, तो ट्राई मतलब ज़रूरी नहीं यार आप हर चीज़ करके जाओ, ठीक है। अगर आपने ये वेटेज हाई वेटेज वाले चैप्टर भी कर लिए तो भी यार आप अच्छा खासा स्कोर कर सकते हो, ठीक है। मैंने खुद यार अराउंड 180 के आसपास स्कोर किया था, मैंने भी यार बहुत सारे चैप्टर छोड़े थे, तो मतलब हो जाती हैं चीज़ें अगर आप यार थोड़ा स्ट्रेटेजिकली सिस्टमेटिकली चीज़ों को करो तो।
तो यार जो दूसरा पॉइंट है जिसपे मतलब जो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग रहता है यार भैया कितने मॉक टेस्ट दें। अब यार देखो मॉक टेस्ट देना इज़ कम्प्लीटली योर कॉल, आप कितना मॉक टेस्ट दे के आप कंफर्टेबल फील हो रहे हो, है ना। मतलब एक स्टेज आता है कि यार अच्छा अच्छा आपने इतने मॉक टेस्ट दे दिए, अब तो यार आप आराम से चीज़ों को कर पा रहे हो, ठीक है, और आपका स्कोर भी डिजायर्ड स्कोर के आसपास आ रहा है, तो it is completely your call, ठीक है। मैं पर्सनली यार अपने एक्सपीरियंस से बताऊँ, मैंने अराउंड पच्चीस से तो ज़्यादा ही मॉक टेस्ट दिए थे, फर्स्ट अटैम्प्ट से पहले की बात कर रहा हूँ, मैंने अराउंड पच्चीस के आसपास, मैंने पच्चीस तीस के आसपास मैंने मॉक टेस्ट दिए थे, ठीक है। और उसके बाद यार I was very much comfortable, फिर मुझे डर नहीं लगता था मॉक टेस्ट देख के, है ना। ऑलमोस्ट मैं हर एक सिचुएशन से रूबरू हो गया था कि अच्छा यार लगातार इतने क्वेश्चन नहीं होंगे, अच्छा मेरा एक सब्जेक्ट ही अगर पूरा कठिन आ गया तब क्या करना है, मतलब हर एक सिचुएशन से आप फेस कर लेते हो ना हर एक सिचुएशन को, तो डेफिनेटली आपका एक एग्जाम टेम्परामेंट अलग लेवल का बिल्ड हो जाता है। तो यार कुछ एस्पिरेंट्स हैं ऐसे जिन्होंने यार अपनी प्रिपरेशन रिसेंटली स्टार्ट किया ना विद इन वन टू मंथ के टाइम स्पैन में, तो यार उनसे मैं कहूँगा यार आप कम से कम चार से पाँच मॉक टेस्ट तो यार एटलीस्ट दे के जाओ। यार मॉक टेस्ट के बहुत बेनिफिट होते हैं। सबसे पहला बेनिफिट वही यार आपका एग्जाम टेम्परामेंट बिल्ड होता है। दूसरा यार आप हर एक सिचुएशन को फेस कर लेते हो, है ना, मतलब कि अच्छा मेरा एक पूरा सब्जेक्ट कठिन आ गया, अगर एक पूरा सब्जेक्ट मेरा हो ही नहीं रहा मेरे से तब मुझे क्या करना है, उस सिचुएशन में क्या करना है। तो अगर आपने मॉक टेस्ट में ऐसी कोई सिचुएशन फेस कर रखी होती तो आप आसानी से उसको असली पेपर में हैंडल कर लोगे, बट अगर आपने कम मॉक टेस्ट दे रखे होंगे तो आप डेफिनेटली हर एक सिचुएशन को नहीं फेस कर पाओगे, मे बी यार फिर असली एग्जाम में आपको कुछ डिफिकल्टीज फेस करनी पड़ सके। तो यार ट्राई करो कि जितना ज़्यादा मॉक टेस्ट हम दे सकें उतना दें, ठीक है। अब कुछ बंदे होंगे यार जिन्होंने तीन चार महीने पहले प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी होगी, उनके लिए मैं कहूँगा यार आराम से आप यार दस के आसपास मॉक टेस्ट दो। और यार जो एक दो साल से प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए यार कम से कम पंद्रह बीस मॉक टेस्ट देना कंपलसरी है, ठीक है। वही चीज़ यार एग्जाम टेम्परामेंट आपका बिल्ट होता है बहुत अच्छे से। अब यार इसको आप इस इस तरह से भी रिलेट कर सकते हो कि आपका syllabus कितना परसेंट कंप्लीट है। अगर दस बीस परसेंट है, तीस चालीस परसेंट है, तो आप यार पाँच से दस मॉक टेस्ट दो। बट यार अगर आपका syllabus सिक्सटी सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा है या फिर उसके आसपास है तो यार ट्राई करो पंद्रह से बीस हम लोग मॉक टेस्ट दे रहे हो, ठीक है। बेनिफिट मैं आपको ऑलरेडी गिनवा चुका हूँ, तो मॉक टेस्ट का यार बेनिफिट बहुत ज़्यादा होता है। पर्सनली कह रहा हूँ यार मेरे इंप्रूवमेंट में from one seventeen marks to one seventy eight marks है ना, मतलब मैंने स्टार्ट यार किया था अपना पहला मॉक टेस्ट जो दिया था फुल syllabus मॉक टेस्ट, उसमें मेरे 117 मार्क्स आए थे। और ऐसा नहीं था यार मॉक टेस्ट कठिन था, मॉक टेस्ट एकदम बिल्कुल jee mains लेवल का था। उससे लेके मैं 178 तक जो मेरे फाइनल एग्जाम में मार्क्स हैं उनका यार मैं केवल और केवल एक ही रीज़न दूंगा कि यार मैंने मॉक टेस्ट दबा के दिए थे, ठीक है। मैं डेली बेसिस पे देता था, बट ठीक है अगर आपको डेली बेसिस पे नहीं देना आप अल्टरनेटिव डेज पे दे सकते हो, आप दो तीन दिन में एक बार दे सकते हो। आप अपने हिसाब से देखो कि आपके लिए बेस्ट सूटेबल क्या रहेगा और फिर उसी हिसाब से अपनी एक कॉल लो, है ना, कि मैं हफ्ते में मतलब तीन मॉक टेस्ट दूंगा या फिर मैं डेली बेसिस पे मॉक टेस्ट दूंगा। ये कंप्लीटली आपकी कॉल होगी। अगर आप मुझसे पर्सनली पूछो, अगर आपका सेवेंटी एट्टी परसेंट के आसपास syllabus हो रखा है तो डेफिनेटली यार आप रेगुलर बेसिस पे मॉक टेस्ट दे सकते हो।
अब यार जो तीसरी चीज़ है यार उसके बारे में जनरली आपको कोई नहीं बताने वाला, ठीक है। ये है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, बट जनरली यार इसके बारे में लोग डिस्कशन करते नहीं है, ठीक है। मतलब एस्पिरेंट्स भी यार इस चीज़ को बहुत लाइटली ले लेते हैं कि यार इससे क्या ही फ़र्क पड़ता है, बट भाई लिटरली कह रहा हूँ ये आपके 20 से 30 नंबर इफेक्ट कर सकता है फाइनल डी डे पे। तो प्लीज़ मेक श्योर ये जो अगली चीज़ है वो है स्लीप साइकिल। एक परफेक्ट स्लीप साइकिल बनाने की कोशिश करो, है ना। अब यार इसका बेनिफिट बहुत सारे हैं, ठीक है। अब यार इसे हल्के में मत लेना, कहना यार भैया इससे क्या ही फ़र्क पड़ता है, इससे फ़र्क पड़ता है, ठीक है। एक स्लीप साइकिल फिक्स कर लो कि नहीं भाई मैं अब से 12 बजे उठ सोऊंगा और अराउंड साढ़े छः सात बजे के आसपास उठ रहा होऊंगा। अब यार इसका लॉन्ग टर्म में देखोगे बहुत सारे बेनिफिट हैं। एक तो पहला यार ये बेस्ट स्लीप साइकिल रहती है ना, अगर आपका एग्जाम सुबह वाली शिफ्ट में भी होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है, इवनिंग वाली शिफ्ट में होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है ना। अगर आप इस स्लीप साइकिल को फॉलो करते हो और अभी से फॉलो अप करना शुरू कर देते हो तो डेफिनेटली आपको मतलब एग्जाम के लिए ज़्यादा कुछ एफर्ट अलग से नहीं डालने पड़ेंगे कि नहीं भाई पहले आप 1-2 बजे सो रहे थे फिर आपको अचानक से 10-11 बजे सोना पड़ेगा, ठीक है। मतलब उसमें यार मतलब होता है बहुत ज़्यादा बायोलॉजिकल आपका क्लॉक डिफरेंस आता है तो आपके परफॉर्मेंस पे फ़र्क पड़ता है। तो मेक श्योर अभी से हम थोड़ी इसकी प्रैक्टिस कर रहे हो, ठीक है। एक सोने का टाइम तो एटलीस्ट फिक्स कर लो यार। मैं पर्सनली यार अराउंड 12 बजे सोता था, ठीक है। ये मेरा फिक्स था भाई, फिक्स हो गया था मेरा। ट्वेल्थ का एंड आते आते यार मेरा एकदम फिक्स हो जाता था कि मैं 12 बजे के आसपास ही सोऊंगा और अराउंड छः साढ़े छः सात बजे तक मैं उठ जाता था, ठीक है। कभी कभी साढ़े सात भी हो जाते थे, तो उसमें कोई इतनी दिक्कत वाली बात नहीं है। ये परफेक्ट स्लीप साइकिल यार, अगर इससे थोड़ा प्लस माइनस वन आवर आप कर सकते हो, बट पर्सनली मैं कहूँगा यार आप अराउंड 11-12 बजे के आसपास सो जाओ और 6-7 बजे उठने की कोशिश करो। ये परफेक्ट स्लीप साइकिल होती है, अराउंड 7 घंटे के आसपास सो दिन में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट यार इस चीज़ को फॉलो करो, ठीक है। इसे हल्के में मत लेना है, ऐसा पॉइंट मत समझना यार इसकी क्या ही इंपॉर्टेंस है यार। आखिरी में जब आपको पता चलेगा ना, क्योंकि यार बहुत बच्चों का ना मतलब उनकी नींद पूरी नहीं हो रखी होती आखिरी के एग्ज़ाम के दिन, जिस दिन उनका एग्ज़ाम रहता है, और उससे यार उनके परफॉर्मेंस पे बहुत फ़र्क पड़ता है। और यार ये चीज़ मैंने खुद लाइफ में एक्सपीरियंस कर रखी है, मतलब मेरे दोस्तों के साथ ऐसा कांड हो रखा है, तो मैं नहीं चाहता यार आपके साथ ऐसा कुछ हो। तो यार एक स्लीप साइकिल अपनी फिक्स कर लो और अभी से उसे प्रैक्टिस करना शुरू कर दो, है ना। बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है आखिरी में, इसकी मैं गारंटी दे रहा हूँ, ठीक है। तो फाइनली यार थैंक यू गाइस अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखी है। अगर आपको वीडियो पसंद आती तो मेक श्योर यार give it a big thumbs up और डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब यार। We are almost near to ten thousand subscribers and I am thankful to you guys for you know trusting me and showering all your love. तो प्लीज़ मेक श्योर जल्दी से 10,000 करवा दो, फिर करते हैं यार कुछ गिव अवे टाइप का बड़ा सा।